Hello guys, welcome to my channel. आज की Cooking Series में हम बनाएँगे पेठे की स्वादिष्ट खट्टी मीठी सब्जी, जो कि हम बचपन में खाया करते थे, हमारी दादी नानी माँ बनाया करती थी। तो ये हम सिंपल स्टाइल से बना रहे हैं, कोई हलवाई स्टाइल से अभी नहीं बनाएँगे, वो हम बाद में सीखेंगे। पहले हमारे बिगनर्स भाई बहनों के लिए हम बनाएँगे सिंपल सी रेसिपी। तो इसके लिए पहले इसे मैंने काट लिया, अब इसका गूदा निकाल देंगे, सेंटर में से बीज और छिलका उतार लेंगे। अगर इसका छिलका हरा हो और पेठा कच्चा हो तो आप चाहे तो छिलके को यूज़ भी कर सकते हैं सब्जी में। और इसके बाद मैंने तो उतार दिया क्योंकि वो पका हुआ था। अब इसे काट लीजिए, चाहे बारीक बारीक चाहे मोटा, जैसे आपको पसंद हो। तो इसके बाद काट लेंगे तड़का। तड़का कट गया है तो रख लिया है कढ़ाई को गैस पर। इसमें डाल दिया सरसों का तेल, गरम करके थोड़ा ठंडा कर, कर लिया। उसके बाद डाल दिया जीरा और मेथी दाना। मेथी दाने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है पेठे का। इसके बाद डाला है लहसुन। लहसुन प्याज अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद डाला है अदरक। अब दोनों को थोड़ा सा भून लेंगे, ब्राउन कर लेंगे हल्का सा। जैसे ही हल्का ब्राउन होगा तो इसमें डाल देंगे मिर्ची। मिर्ची डाली है मैंने तीन, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। अब डाल देंगे प्याज, मीडियम साइज़ के मैंने तीन काट के रखे थे। अब इसको भून लेंगे प्याज को अच्छी तरह से। जैसे ही ये गोल्डन ब्राउन होगा तो अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर, कद्दूकस करके रखा हुआ है। थोड़ा सा डाल दिया है पानी और इसको मिक्स कर लिया अच्छी तरह से। अब डाल देंगे हमारे वही बेसिक से मसाले रोज़ की। इसमें डाला है एक चम्मच नमक और इसके बाद डाल दी हल्दी आधा चम्मच, थोड़ी सी डाली है कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच डाला धनिया पाउडर और थोड़ा सा डाल दिया गरम मसाला और इसको कर लिया अच्छी तरह से मिक्स। अब तेल अलग होने का करेंगे इंतज़ार और जैसे ही तेल थोड़ा सा अलग हो जाएगा, तड़का भुन जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे पेठा जो हमने काट के रखा था। अब इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और तड़के की कोटिंग कर देंगे इसके ऊपर। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पर। पाँच मिनट के बाद ढक्कन उठा के देख लिया और इसे हिला देंगे अच्छी तरह से। अगर नीचे लगता लगे तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं, एक चम्मच या दो चम्मच। इसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें थोड़ा सा गुड़। आप चाहें तो चीनी या शक्कर भी डाल सकते हैं। साथ में डाल दिया आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इससे जो खट्टा मीठा टेस्ट बनेगा पेठे का तो बहुत ही स्वाद लगेगा वो। अब फिर पाँच मिनट के बाद इसे देख लिया तो थोड़ी सब्ज़ी बन के तैयार है हमारी। तो इसे थोड़ा थोड़ा मैश कर लिया है करछी के साथ।
अब इसके साथ बना ली है मैंने पूड़ियाँ। हमारे घर में तो सब पूड़ियों के साथ खाना पसंद करते हैं। फटाफट फिनिश हो जाती है Petha ki sabji जैसे ही बनती है पूड़ियों के साथ। तो अब ये बन के होगी है बिल्कुल तैयार। तो अब हम कर लेंगे इसको गर्मा गर्म सर्व। तो ये आने वाली है सबको बहुत ही पसंद, एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा। तो लीजिए, हमारी गर्मा गर्म पेठे की स्वादिष्ट खट्टी मीठी सब्ज़ी तैयार है। खाइए पूड़ियों और लच्छा प्याज और आम के अचार के साथ और एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ। और मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thanks for watching and subscribe my channel for more and more videos. Thank you.